हेलो दोस्तों, वेलकम टू English गुरुकुल। दोस्तों, अभी हम cultural diversity, linguistic plurality and literary traditions in India इस बुक को पढ़ रहे हैं। इस बुक का ये नाइन्थ वीडियो है जिसमें हम Amir Khusro इनके द्वारा लिखी गई Ghazal इस कविता को पढ़ने जा रहे हैं। इस कविता में हम Ghazal क्या होती है इसके बारे में जानेंगे, Amir Khusro इनका जीवन परिचय हम शॉर्ट में देखेंगे और उसके पश्चात इस कविता का लाइन बाय लाइन मीनिंग पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Ghazal एक ऐसी कविता होती है जिसके अंदर दो-दो लाइनों के शेर इस्तेमाल किए जाते हैं। अब आपको तो शेर क्या होता है ये बखूबी पता होगा। अक्सर शेर रोमांटिक फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए या फिर आजादी, स्वतंत्रता, इस तरह की जुनून वाली फीलिंग्स को एक्सप्लेन करने के लिए यूज में लाया जाता है। Ghazal की खूबी यह है कि Ghazal के स्ट्रक्चर में इन शेरों को एक दूसरों के साथ पिरोया जाता है। वैसे देखा जाए तो एक Ghazal के अंदर जितने भी शेर यूज किए गए हैं उसमें से हर एक शेर का अपना एक स्वतंत्र मीनिंग हो सकता है, लेकिन ये सारे शेर एक दूसरे से अपने थीम में, अपने विषय वस्तु में लिंक्ड होते हैं। इस कारण ये सभी शेर एकत्रित मिलकर एक Ghazal का निर्माण करते हैं। दोस्तों, Ghazal ये पोएटिक फॉर्म लगभग 8वीं सेंचुरी से अरेबिक भाषा में उत्पन्न हुआ था। वहां से होते होते ये, ये फॉर्म लगभग थर्टीन सेंचुरी में इंडिया में आया था। और Ghazal के सबसे पहले ऑथर अगर कोई है तो वो है Amir Khusro. Amir Khusro ये ना सिर्फ Ghazal के बल्कि हिंदी भाषा के सबसे पहले राइटर्स, ऑथर, ऑथर्स में से एक है। ये Ghazal जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं, इनकी खूबी ये है कि Amir Khusro के जीवन में उन्होंने हो सकता है कई सारी गजलें लिखी होंगी, लेकिन हमारे पास आज के समय में उनकी सिर्फ एक ही Ghazal उपस्थित है जिस Ghazal को हम आज पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, इस Ghazal में हमें देखने मिलता है कि Amir Khusro दो भाषाओं का उपयोग करते हैं। एक लाइन में वो पर्शियन भाषा में लिखते हैं और दूसरी ही लाइन में वो ब्रज भाषा में, या इसी भाषा को हम हिंदी भाषा भी कह सकते हैं, इस भाषा में लिखते हैं। Amir Khusro जिनका जन्म 1253 में हुआ था, उन्होंने निजामुद्दीन औलिया इनको अपना गुरु माना हुआ था और इसी से हम ये देख पाते हैं कि वो सूफीज्म के साथ भी कनेक्टेड थे। तो हमने इस यूनिट की शुरुआत में ही सूफीज्म की हिस्ट्री पढ़ी थी, तो हमें वहां से समझ में आता है कि Amir Khusro इनकी राइटिंग्स में कुछ सूफी कविताएं भी हमें देखने को मिलेगी। दोस्तों, Amir Khusro ये हिंदी के शुरुआती ऑथर्स में से थे और उनके कथनों को, उनके स्टेटमेंट्स को हम डेफिनेटिव तरीके से लेते हैं कि जब Amir Khusro कहते हैं कि हिंदी एक खूबसूरत भाषा है जिसकी एक्सप्रेसिव पावर बहुत सी भाषाओं से बढ़कर है। वो मानते थे कि अगर कोई भाषा हिंदी से भी समृद्ध है तो वो अरेबिक है। और इस कविता में हम देख पाते हैं कि यहाँ पर वो एक प्रेमिका के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन ये माना जाता है कि इस कविता में वो अपने एक मित्र के बारे में लिख रहे हैं। वो मित्र भी उन्हीं की तरह कवि हुआ करता था जिनका नाम था अमीर हसन। माना जाता है कि दिल्ली सल्तनत के वहां के जो प्रिंस थे उन्होंने आदेश दिया कि <clears throat> Hasan और Amir Khusro एक दूसरे से अलग-अलग रहें, लेकिन अमीर हसन इन्होंने उनके इस आदेश का उल्लंघन कर दिया और इस उल्लंघन करने के कारण उन्हें दंडित किया गया, उन पे कोड़े बरसाए गए। और जब जब अमीर हसन इनके ऊपर कोड़े बरसाए जाते थे तो वैसे ही कोड़े Amir Khusro इनके शरीर पर भी, इनके हाथों पर भी उमटने लगते थे। तो यहाँ पे उनके प्रेम को हम एक मिस्टिक लव कह सकते हैं। ये आम इंसानों वाला प्रेम नहीं है, बल्कि एक दैवी प्रेम है, ऐसा हम कह सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ अब हम स्क्रीन पे चलते हैं और Ghazal इस कविता का लाइन बाय लाइन मीनिंग पढ़ते हैं।
दोस्तों, मैंने इंट्रोडक्शन में आपको एक्सपर्ट्स की राय बताई थी। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि Amir Khusro की ये Ghazal अपने दोस्त अमीर हसन इनके लिए लिखी गई है, लेकिन वो सिर्फ एक ओपिनियन है। और जब हम यहाँ पर पूरे मीनिंग पढ़ रहे हैं तो लाइन बाय लाइन मीनिंग पढ़ते वक्त हम अमीर हसन इनके लिए इस पोएम को लिखा गया है ऐसा ना मानते हुए Amir Khusro अपनी प्रेमिका को उद्देशित करते हुए इस Ghazal को लिख रहे हैं ऐसा मानकर चलेंगे, जिससे कि हमें इस पोएम का मीनिंग बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो शुरू करते हैं पहले स्टांजा से। पहले स्टांजा में Amir Khusro कहते हैं, Forget me not the sorrowful, talk to me with your hearts. Dear heart, I cannot bear the sorrow of parting, keep me well within your heart. अब यहाँ पे हम उनकी जुदाई के उस फीलिंग के बारे में देख पा रहे हैं। हम शुरुआत में ही समझ पा रहे हैं कि Amir Khusro अपनी प्रेमिका से जुदा हो गए हैं या फिर कुछ पलों के लिए, कुछ समय के लिए वो अपनी प्रेमिका से दूर हो गए हैं और अभी वो बेचैन होकर कह रहे हैं, फॉरगेट मी नॉट, मेरी प्रेमिका तुम मुझे भूल मत जाना। साथ में यहाँ पर वो अपनी प्रेमिका को सॉरोफुल कर कर उद्देशित कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि वो अपनी प्रेमिका को सॉरोफुल मान रहे हैं, वो मान रहे हैं कि जितना Amir Khusro को अपनी प्रेमिका के जुदाई का गम हो रहा है, दुख हो रहा है, उतना ही गम, उतना ही दुख उनकी प्रेमिका को भी हो रहा है, वो भी दुखी है, सॉरोफुल है, और इसीलिए वो उन्हें सॉरोफुल नाम से यहाँ पर उद्देशित कर रहे हैं। वो कहते हैं talk to me with your eyes, और अपने प्रेमिका को वो कहते हैं कि तुम अपनी आँखों से मुझसे बातें करो। Dear heart I cannot bear the sorrow of parting, और फिर अपने दिल को वो कह रहे हैं कि ये दिल, मैं ये जुदाई का गम बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। Keep me well within your heart, और फिर से एक बार अपनी प्रेमिका को उद्देश्य उद्देशित करते हुए कहते हैं कि तुम मुझे अपने दिल में बसाए रखना, अपने दिल से तुम मुझे अलग मत करना। Long as trees the night of parting, the day of love is short as life. और अब वो कहते हैं कि ये जो रात है, ये जो जुदाई वाली रात है, ये बहुत ही लंबी है। यहाँ पर वो ट्रीज का उदाहरण दे रहे कि जैसे लंबे लंबे पेड़ होते हैं, वैसे ही ये जुदाई की रात बहुत ही लंबी है। इस तरह की फीलिंग हमें अक्सर कई सारे गजलों में देखने को मिलती है, कई सारे बॉलीवुड के गानों में हमें ये जुदाई का गम देखने को मिलता है कि जब प्रेमी अपनी प्रेमिका के जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा होता है, तब वो सोचता है कि ये जुदाई की रात कितनी लंबी है। ठीक उसी तरह से उसके अपोजिट में Amir Khusro कह रहे हैं कि the day of love is short as life, यानी कि जब वो अपनी प्रेमिका के साथ होते हैं, जितना भी समय वो अपनी प्रेमिका के साथ बिताते हैं वो बहुत ही शॉर्ट समय होता है। मतलब जब भी वो अपनी प्रेमिका के साथ होते हैं तो उन्हें वक्त का पता ही नहीं लगता, उन्हें ऐसे लगता है कि कितना छोटा सा समय उन्होंने अपनी प्रेमिका के साथ बिताया है। वो कहते हैं कि जैसे जिंदगी छोटी होती है, वैसे ही जो प्यार में बिताया हुआ समय होता है वो बहुत ही छोटा होता है। इफ आई सी, अब यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर मैं अपने प्यार को नहीं देख पा रहा हूँ, if I see not my love O friend, how can I spend dark nights of grief. और वो कह रहे हैं कि अगर मैं अपनी प्रेमिका को, अपने प्यार को अगर मैं नहीं देख पाऊँगा ओए दोस्त, तो फिर मैं ये लंबी रात, ये दुख भरी रात, ये जुदाई वाली रात मैं कैसे बिता पाऊँगा। यहाँ पे जब वो ओ फ्रेंड कह रहे हैं तो यहाँ पर वो अपने दिल से या फिर जो रीडर है उन रीडर से डायरेक्टली संबोधित करते हुए लिख रहे हैं। अगले स्टांजा में Amir Khusro कहते हैं, two magic eyes with a hundred charms have put my sad hearts rest to flight. और वो कह रहे हैं कि उनकी प्रेमिका की मैजिक वाली आँखें, जादू से भरी हुई उनकी आँखें उनके ऊपर हंड्रेड चार्म्स कर देती है, उनके ऊपर बहुत ही गहरा असर उत्पन्न करती है। ये फीलिंग हमें हर एक पोएम में देखने को मिलती है जहाँ पर रोमांस होता है। तो यहाँ पर वो अपने प्रेमिका के खूबसूरती के बारे में कह रहे हैं कि वो बेहद ही खूबसूरत है, उनकी आँखें बेहद ही खूबसूरत है। जब उनकी प्रेमिका उनके आँखों से आँखें मिलाती है तो उनके ऊपर बहुत ही गहरा असर हो जाता है। और यही रीजन है वो कहते हैं कि वो असर उनके दिल को अभी बेचैन कर रहा है। नेक्स्ट में वो कहते हैं, now who would care to go and tell dear love of my sad and lonely plight. और वो कहते हैं कि अब कौन जाकर मेरे इस हालातों को मेरी प्रेमिका के सामने जाहिर करेगा, कौन मेरी प्रेमिका को बताएगा कि मैं उसके लिए कितना बेचैन हो रहा हूँ, कितना तड़प रहा हूँ। नेक्स्ट लाइन में वो कहते हैं, as a candle lit, as an atom struck, no sleep in my eyes, no rest in my heart. वो कहते हैं कि ठीक उसी तरह से जैसे कोई कैंडल जल रही होती है या फिर जैसे कोई एटम स्ट्रक हो गया होगा, कुछ हलचल उत्पन्न हो गई है, कुछ उसी तरह से मेरी आँखों में बिल्कुल भी स्लीप नहीं है, मेरी आँखों में थोड़ी भी नींद नहीं है, मैं पूरी तरह से जग रहा हूँ। ये ऐसा ही है जैसे मुझे नींद ना आए, मुझे चैन न आए, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए, न जाने कहाँ दिल खो गया। तो कुछ इसी तरह की फीलिंग हमें इन लाइनों में देखने को मिल रही है जब वो कह रहे हैं कि मुझे कोई नींद नहीं आ रही है, मेरा दिल पूरी तरह से बेचैन हो गया है। और वो कह रहे हैं कि ये सब कुछ बैनिश हो चुका है, कहाँ खो गया है, कहाँ गुमशुदा हो गया है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। Alas from that moon's grace he sends no news nor shows his face. और फिर से एक बार वो कह रहे कि अलास, यहाँ पर हमें दुख देखने को मिलता है उनके टोन में। वो कहते हैं कि वो जो मून है सामने, जो खूबसूरत चंद्रमा है, उस खूबसूरत चंद्रमा के ग्रेस को देखने के बाद भी उन्हें कोई भी न्यूज पता नहीं चल रही है, उन्हें ये पता नहीं चल रहा है कि उनकी प्रेमिका ने उनके लिए कोई न्यूज भेजी है, कोई संदेशा भेजा है क्या। नॉर शोज his face, या फिर वो अपना चेहरा भी नहीं दिखा रहा है। दोस्तों, इस स्टांजा में हमें उनकी बेचैनी के बारे में और ज्यादा पता चला। नेक्स्ट लाइन में, on the day of love for truth Khusro The loved one tricked me and went away. और फिर वो कहते हैं कि जब प्यार का दिन आया तो उस प्यार के दिन में मुझे मेरे प्रेमी ने फंसा दिया और वो दूर चला गया। If I could find him I will keep him in my heart with love always. और आखिर में वो अपनी चाहतों के बारे में बता रहे हैं कि अगर मैं उसे फिर से एक बार ढूंढ पाऊं, अगर फिर से एक बार वो मुझसे रूबरू हो जाए, तो फिर मैं उसे हमेशा हमेशा के लिए अपने दिल में बसा कर रखूंगा, उसे एक पल के लिए भी खुद से जुदा नहीं होने दूंगा। दोस्तों, इस पूरी पोएम को पढ़ने के बाद हमें Ghazal इस पोएम कैटेगरी के बारे में बहुत सी अच्छी बातें समझने को मिली। हमें यह समझने मिला कि आखिर Ghazal क्या होती है, Ghazal की रचना किस तरह से होती है, इसके बारे में भी हमने देख लिया है। उम्मीद करता हूं आपको ये पोएम अच्छे से समझी है। अगर आपके कुछ डाउट्स है और सुझाव है तो जरूर कमेंट कर कर बताइए, मैं आने वाले वीडियोस में उनको क्लियर कर दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।